बिसमिल्लाइ रुख्मान रहीम सबसे पहले हम देखते हैं एक्जाम्पल ओफ कोहियन हमने पिछली वीडियो में यह चीज डिसकस की थी कि कोहियन क्या होता है कोहियन बेसिकली अट्रेक्शन होती है बिट्वीन दा वाटर मॉलेक्यूल्स जो के उसे सर्फिस टेंशन का फिनॉमिना देती है यानि जिसकी वज़ा से सर्फिस ओफ लिक्विड रप्चर नहीं होती और स्मॉल ओब्जेक्ट्स जो हैं वो उसके उपर फ्लोट करते हैं जैसे हम एक्जाम्पल लेते हैं वाटर स्ट्राइडर की एक इंसेक्ट जो के सर्फिस टेंशन की वज़ा से वाटर की सर्फिस पे फ्लोट करता है उसके बाद हमारे पास आता है अधायन औ ओफ बटर अधायन क्या होता है एट्रक्शन ओफ वाटर मॉलेक्विट फोर दे मॉलेक्विट आफ अधर ऐन्स prohibition के लिए water molecule की attraction यानि किसी भी surface जो है उसमें xylem की example भी ले सकते हैं उसमें किसी solid surface की example भी ले सकते हैं non living की जो adhain होता है वो water molecule को upward climb करने में help करता है यानि हम उसकी example लेते हैं through glass dew water molecules glass के molecules की तरफ strongly attract होते हैं क्योंकि जो water molecules जो glass की molecule होते हैं they have more polar nature than water molecules जिसकी वज़ाद से water जो है वो tube में upward move करता है और इस action को capillary action कहा जाता है दूसरी example दी जाती है water की upward movement in xylem tube यानि जो xylem tube के cellular components होते हैं या chemical components जिससे xylem tube बनी होती है उसके लिए water की affinity बहुत जादा होती है और ये जो attraction होती है वो water को upward move करने में in xylem tube help out करती है एक estimate के according जो है जो है जाइलम में water तकरीबबन up to 200 मेटर ट्रेवल करता है एड्हेयन की प्रॉपर्टी की और जासे next जो प्रॉपर्टी है water की वो है high specific heat capacity यानि heat की वो amount जो के minimum increase in temperature के लिए जरूरी है और जब आप water की heat capacity की बात करते हैं तो वो number of calories required to raise the temperature of one gram of water up to one degree Celsius यानि एक degree Celsius water के temperature को rise करने के लिए जितनी heat की जरुएट होगी वो specific heat capacity है water की जो heat capacity है वो बहुत high है और वो किस वज़़े से high है वो hydrogen bonding की विज़े से high है heat capacity high होने का मतलब यह है कि water ज़्यादा heat water को require है to break the hydrogen bonds और hydrogen bond की breakage के बाद ही इसकी जो temperature है वो rise होता है यानि high heat capacity की वज़़े से water अपने अंदर ज़्यादा heat को absorb करने की capacity रखता है और यह minimize करता है change in temperature और इसकी वेज़े से यह temperature stabilizer के तोर पर यूज़ होता है और जो specific heat capacity है water की वो तकरीबन five time greater होती है than sand यानि जो sand land है वो faster जो है वो cool होती है as compared to the sea जब सूरच जो है वो गरूब होता है इसके लावा दूसरी अगर हम high heat capacity की example लें तो जो warm blooded animal है वो अपने temperature को अपनी body temperature को regulate करके रखते हैं due to the water और इसके लावा यह living organism को water sudden thermal heat shock से भी बचाता है यानि उसके temperature को stabilize करके रखता है उसकी body को cool रखता है तो एक question जो है वो हमारे mind में आता है कि why does water has such high heat capacity तो जो water की intermolecular bonds हैं उसकी वज़ए से water की जो heat capacity है वो high है और वो intermolecular bonds कौन सी हैं वो इसकी hydrogen bonds हैं अगर हम even के metal की भी बात करें तो metal की जो intermolecular bonds हैं वो weak हैं जिसकी विज़ए से उनका temperature जो है वो जल्दी rise हो जाता है लेकिन water का temperature इतने जल्दी rise नहीं होता बलकि water जो है हाइस्ट heat capacity chemical compound है जिसका temperature देर से rise होता है जो अपने अंदर ज्यादस ज्यादा heat absorb करने की capacity रखता है जो कि उसको different functions fulfill करने में help और करता है